हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का लर्न एंड फन के हमारे इस स्पेशल सेशन में। बच्चों मेरा नाम है उज्ज्वला और आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन लेकर आई हूँ। एक्चुअली ये सेशन जो है ना मेरी ज़िंदगी के बहुत ज़्यादा करीब है। जैसे कि आप पढ़ सकते हो, आज मैं अपनी ही लाइफ की एक स्टोरी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, how I topped my school. I know मुझे देख के नहीं लगता है कि भाई ये मैम कभी school topper भी रही होंगी, लेकिन हाँ वीडियो के एंड तक वेट करिएगा, आपको बिल्कुल जो है बच्चों हम प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि मैम ने जो है स्कूल टॉप करा है अपना। लेकिन I know बच्चे जो है विश्वास कर गए होंगे। तो बच्चों आज मैं जो है अपनी स्ट्रैटेजी, मैंने किस तरीके से स्कूल में टॉप करा था, क्या क्या पढ़ाई करी थी, किस तरीके से मेहनत करी थी, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, सारी की सारी बातें आप लोगों के साथ, आप प्यारे प्यारे बच्चों के साथ शेयर करने वाली हूँ। ठीक है। सो ऑब्वियसली जब मैं स्कूल टॉप करने की बात करती हूँ तो मैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की बात कर रही हूँ। टेंथ स्टैंडर्ड तक मैं भी बच्चों एक हल्की सी अबव एवरेज टाइप की बच्ची थी, हल्की सी, मतलब एवरेज ही मान लो यार। और जब मैं इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आई तो मेरा एक जो है लाइफ में परिवर्तन आ गया जैसे। सो पूरी लाइफ की स्टोरी आज शेयर करेंगे हम लोग, तो मैं शुरू करती हूँ। ठीक है। तो बच्चों हुआ क्या था कि आ, जब मैं मतलब छोटी क्लासेस में थी, अभी ज़रा चश्मा वश्मा हटा देते हैं, बिल्कुल दिल की बात करते हैं दिल से। तो हुआ क्या था कि जब मैं छोटी क्लासेस में थी, six seventh eighth I think तब तक मैं स्कूल टॉप किया करती थी उस टाइम तक। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, लाइक मेरा छोटा भाई था, सो मेरी मॉम मुझे पढ़ाया करती थी एंड then मतलब उनका पूरा का पूरा फोकस जो है वो मेरे भाई पर चला गया, तो वो उसको पढ़ाने लगती हैं और मेरे ऊपर से कहीं ना कहीं उनका फोकस जा चुका था। And because I was in higher classes, तो एक बच्चे में खुद से भी सेल्फ स्टडी का वो आ जाता है ना कि अब हम खुद से पढ़ सकते हैं, तो वैसे वाली चीज़ थी। ट्यूशन्स वगैरह मैं नहीं जाती थी। नाइन्थ और टेंथ में बहुत कम ट्यूशन, I think tenth में एक टर्म में मैंने लगवाई थी ट्यूशन, उसके अलावा कोई ट्यूशन नहीं, सेकेंड टर्म बिना ट्यूशन्स के। So still I scored eighty percent in tenth standard, which was मतलब कुछ ज़्यादा ही कम मेरे परिवार के हिसाब से। तो उन्होंने ना मुझे बहुत बोला कि देखो अगर ऐसे ही रहेगा तो कुछ नहीं हो पाएगा लाइफ में, जैसे कि आप सभी को सुनने को मिलता होगा है ना कि अगर ऐसे ही मार्क्स रहेंगे तो क्या करोगे लाइफ में, ये है वो है। चलो, but then a very crucial moment of my life which was to decide my stream. सभी को पता है कि मैम जो है ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम को बिलोंग करती हैं, बट बच्चों मेरी ह्यूमैनिटीज जो स्ट्रीम थी वो एक प्योर ह्यूमैनिटीज नहीं थी। मेरे मन मर्जी से मैंने वो स्ट्रीम चुनी थी। बहुत से लोगों ने मुझे बोला था कि इसको साइंस दिलाओ, कॉमर्स दिलाओ, नहीं तो लाइफ में क्या करेगी, कुछ नहीं हो पाएगा इसका। But still I went for what I wanted to. So मैंने ह्यूमैनिटीज चूज करा एंड ह्यूमैनिटीज के अंदर I had mathematics, I had economics, maths और इको के साथ साथ political science, history and English. These were the five subjects I had because मुझे Maths पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट आता था। इकोनॉमिक्स मुझे बहुत प्यारी लगती थी, लाइक पूरे एसएसटी में सबसे ज़्यादा अच्छी मुझे इकोनॉमिक्स लगती थी। और पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, मतलब मैं उसमें अच्छे नंबर हमेशा लेकर आती थी।
So I went for that and I was like कोई नहीं, आगे चल के गवर्नमेंट एग्जाम्स वगैरह की तैयारी करेंगे और टीचर बनना था तो टीचर बन जाएंगे, वो सारी चीज़ थी। बट मैं हमेशा से इतना ज़्यादा फ्यूचर के बारे में सोच के नहीं रखती थी। तो हाँ, उस टाइम पर जो मेजर डिसीजन मैंने लिया वो था अपनी स्ट्रीम सिलेक्शन का, अपनी रुचि के हिसाब से, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से। मैंने किसी की नहीं सुनी, सिर्फ अपने दिल की सुनी and I went ahead for my stream. And बच्चों, that's the best decision I ever made. वो सबसे बढ़िया डिसीजन था मेरी लाइफ का। वैसे कोई मैं इतनी अच्छी नहीं हूँ डिसीजन मेकिंग में, but that was the best decision I made because I went with what my heart said out loud and, uh, मैंने ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम को चूज करा। एंड उसके बाद शुरू होती है मेरी लाइफ की जर्नी, जहां पर देखिए बिना हार्ड वर्क के कुछ नहीं हो सकता है। सो, यहाँ पर मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगी, अ, एक एक करके हम ए-, हर चीज को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आ जाते हैं स्टार्ट योर रिविजन अर्ली पर। बच्चों, ये जो लाइन लिखी है ना यहाँ पे, ये लाइन ना आप मेरे से आज सुन रहे हो, लेकिन हमेशा याद रखना, हार्ड वर्क का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। बिना मेहनत के कुछ नहीं हो सकता है। ऑब्वियसली किस्मत एक बहुत बड़ी चीज है, लेकिन अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो किस्मत भी काम नहीं आएगी। किस्मत भी उन्हीं लोगों की चलती है जो मेहनत करते हैं, ठीक है। सो बच्चों, यहाँ पर hard work is a very very important thing to do. मैं जैसे ही इलेवेंथ में आई, मुझे रियलाइज हुआ कि मेरे पेरेंट्स अभी उनको मेरे मार्क्स इतने बुरे लग रहे हैं, that is because वो इतनी ज़्यादा, वो इतना ज़्यादा खर्चा करते हैं मेरी पढ़ाई पर। वो चाहते हैं दिल से कि मैं बड़े होकर कुछ अच्छा बनूं, कुछ अच्छा करूं। देखो, जिसका बेनिफिट मुझे ही होगा लाइफ में, उनको क्या बेनिफिट होगा, उस चीज़ से मुझे ही बेनिफिट होगा। एंड then एक वो एक रियलाइजेशन मेरे अंदर आई and I started studying on a daily basis, जो कि मैं पहले नहीं करती थी। पहले मैं भी उन्हीं बच्चों में से आती थी जो एग्जाम से एक हफ्ता पहले जो है किताबें उठाते हैं, पढ़कर एग्जाम दे देते हैं। But then after this realization I realized कि अगर मैं डेली बेसिस पे मेहनत नहीं करूंगी, डेली बेसिस पे पढ़ाऊ, पढ़ाई जो है नहीं करूंगी तो कुछ नहीं हो पाएगा। एंड मैं डेली जो है मेहनत करनी शुरू करती हूँ। मैथमेटिक्स एक ऐसी चीज़ थी जो मेरी क्लास में सिर्फ मैं और एक दूसरी लड़की के पास थे। Only two of us had mathematics in humanities. तो उसमें थोड़ा और ज़्यादा डर लगता था कि यार इतने कम बच्चों के पास है, हम कहीं फेल वेल ना हो जाएं। तो उसको मैं डेली बेसिस पर बच्चों बहुत देर तक पढ़ा करती थी। लाइक Maths करने अगर आप बैठते हो तो I think चार पाँच घंटे लग जाते हैं। तो क्योंकि मुझे उस सब्जेक्ट से डर लग रहा था उस टाइम पर, इंटरेस्ट था बट डर ये था कि ह्यूमैनिटीज में होकर ली है, हो सकता है कल को हम उतने अच्छे नंबर ना ला पाए। तो मेहनत उसमें मैंने एक्स्ट्रा मारनी शुरू कर दी, थोड़ा सा एक्स्ट्रा उस पर हार्ड वर्क पुट इन करना शुरू कर दिया। तो दिन के दो चार घंटे मैं Maths ही Maths पढ़ा करती थी, इकोनॉमिक्स मैं एक घंटे में रिवाइज करती थी, और बाकी पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री जो है मैंने उसको वीकली ऐसे बांटा हुआ था कि तीन दिन पॉल साइंस, तीन दिन हिस्ट्री। लेकिन बच्चों यहाँ पर जो बात बोली गई है, it is very important that start your revision early. आपको जो भी पढ़ाई करनी है, जो भी रिविजन करनी है, आपको वो डे वन से शुरू करनी होगी। तो अगर अभी तक आप बच्चों ने, अगर आपको कुछ अच्छा अचीव करना है ना बच्चों, तो वो एंड मोमेंट की पढ़ाई तो होती है यार, वो पास होने के लिए होती है। लेकिन अगर सही में कुछ बड़ा करना है, अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं, हर किसी को अपने आसपास प्राउड फील करवाना है, सो डे वन से पढ़ाई, डे वन से मेहनत को शुरू करो। उसी के साथ हार्ड वर्क का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। अभी हार्ड वर्क कर लो, नहीं तो बाद में वर्क हार्ड करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस बात को याद रखिएगा। The next thing is organise your time, which is very important, जिस पर मैं अभी भी बात कर रही थी कि अपने टाइम को मैनेज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑब्वियसली मैं ये नहीं चाहती हूँ कि आप लोग एक रोबोट की तरह एक टाइम टेबल बना लो, दो से तीन ही होगा, तीन से चार, वो ना फीजिबल नहीं है। हम वो बना लेंगे, उसको एक दो दिन फॉलो भी कर लेंगे, बट वो लॉन्ग टाइम के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए it's not feasible to follow that on a daily basis. आप लोगों को करना क्या होगा, जब भी मैं टाइम को ऑर्गेनाइज करने की बात करती हूँ तो देखिए, जिस सब्जेक्ट में मुझे सबसे ज्यादा डर लगता था वो था Maths. तो Maths को मैं सबसे ज्यादा घंटे देती थी रिवाइज करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। जितनी Maths प्रैक्टिस करो ना, उतनी वो परफेक्ट होती है। तो उसको मैं सबसे ज्यादा देर देती थी because मुझे उससे डर लगता था, और मैंने उस फियर को ओवरकम करा है, अभी बताऊंगी आगे, ठीक है। और Maths को सबसे ज्यादा मैंने टाइम दिया because मुझे उससे डर लगता था। आपके लिए वो सब्जेक्ट कोई भी हो सकता है जिसको करने में शायद आपको थोड़ा सा, थोड़ी सी मुश्किल आती हो, तकलीफ आती हो, डर लगता हो। So take up that subject and उसको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम डिवोट करो in comparison to the other subjects. और जो चीज़ें ईजी लगती है, जैसे मेरे लिए पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री मुझे ईजी लगता था, तो मैंने पॉल साइंस और हिस्ट्री को, अब किसी किसी को डिफिकल्ट भी लगता है, मैंने पॉल साइंस और हिस्ट्री को इस तरीके से डिवाइड कर रखा था कि हफ्ते के तीन दिन पॉल, तीन दिन हिस्ट्री, और मैं एक या डेढ़ घंटा पढ़ती थी। तो आप देख रहे हो दिन के छः घंटे, छः घंटे मैं पढ़ाई को डिवोट करती थी इलेवेंथ स्टैंडर्ड में। एंड आई थिंक उतना हम टाइम मैनेज कर सकते हैं। Six to seven hours we can devote in a day for studies, है ना। एक फिक्स अगर आप टाइम टेबल बना के रख लोगे, क्योंकि देखो हर दिन ना कुछ ना कुछ डिफरेंट है। हर दिन में मुझे लगता है कि आपको इतना फिक्स करना चाहिए कि भाई मुझे इतने घंटे तो पढ़ना ही पढ़ना है, चाहे मैं उसमें कोई भी सब्जेक्ट पढ़ूं, इतने घंटे तो पढ़ना ही है। जिससे डर लगता है उसको थोड़ा ज़्यादा देर पढ़ना है, जिससे कम डर लगता है उसको थोड़ी थोड़ी देर पढ़ के हम कर सकते हैं। तो उस तरीके से आपको टाइम को ऑर्गेनाइज करना है। उतना टाइम जितना डिसाइड कर लो उतना निकालना ही है। मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ कि आप एक रोबोट की तरह two to three P M ये होगा, तीन से साढ़े तीन में सो जाऊँगा, सो के उठ भी जाऊँगा साढ़े तीन, तो वैसे नहीं चलती है लाइफ, रोबोट की तरह नहीं चलती। आप इंसान हो तो आपको जो है हर चीज़ आप ऐसे एकदम फिक्स नहीं कर सकते। बट हाँ जी, आप अगर इतना टाइम सोचो कि मेरे को दिन में निकालने ही निकालने हैं तो उस पर डट कर रहिए, उसको पक्का उतना ही टाइम तो निकालो ही निकालो पढ़ाई के लिए। नेक्स्ट चीज़ जो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आंटी यहाँ पे क्यों आई हैं फ्रूट्स खाती हुई, क्योंकि बच्चों it is very important to get plenty sleep and a healthy diet. It is very important to actually do that. हम लोग सोचते हैं कि जितना हम कम सोएंगे, जितना हम कम खाना खाएंगे, उतने हम एक्टिव रहेंगे, उतनी ज़्यादा हम लोग पढ़ाई कर लेंगे। ऐसा नहीं होगा, ठीक है। एक, अ, एक चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आपको ये सबसे पहले डिफाइन करना है कि are you a morning person और are you a night person. क्या आपका दिमाग सुबह अर्ली मॉर्निंग ज़्यादा तेज़ चलता है या फिर रात को अंधेरे में ज़्यादा तेज़ दिमाग चलता है। So that is something you have to decide और उसी हिसाब से अपने स्लीपिंग स्केड्यूल को फॉर्म करना है। अब मैं, मैं अगर बताऊं, मैं अर्ली मॉर्निंग पर्सन नहीं हूँ। मुझसे सुबह चार बजे उठ के पढ़ाई नहीं करी जाती थी, एग्जाम टाइम पे करी जाती थी बट उसके अलावा नहीं। सो मैं एक लेट नाइट पर्सन हूँ, नाइट आउल जिसको बोलते हैं। तो मैं रात को तीन तीन चार चार बजे तक जगकर पढ़ाई करती थी और फिर मैं दोपहर में सो जाती थी। दोपहर में मुझे नींद बहुत अच्छी लगती है, तो वैसे वाला। तो रात को अगर आपको तीन चार घंटे की नींद मिल रही है और फिर आप दिन में भी दो तीन घंटे की नींद ले लेते हो तो आपका वो स्लीपिंग पैटर्न देखो ख़राब होता है, ख़राब होगा ही होगा वो स्लीपिंग पैटर्न। तभी मैं बोल रही हूँ कि आपके ऊपर है डिसाइड करने के लिए कि आप रात को या तो जल्दी सो नौ या दस बजे और फिर उठ जाओ चार पाँच बजे पढ़ाई करने के लिए, या फिर अगर आप रात को ही आपसे पढ़ा जाता है, दिन में पढ़ा नहीं जाता, तो उस हिसाब से अपने टाइम को फ्रेम कीजिए। बट हाँ, ऐसा नहीं होगा कि दो या तीन घंटे सो जाओ और फिर पूरा दिन पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं। नहीं बच्चों, दिमाग भी एक टाइम के बाद चलना बंद हो जाता है। मशीन नहीं हो आप, रोबोट नहीं हो, बार बार बता रही हूँ। आपको अच्छी डाइट चाहिए, अच्छा खाने का, देखो वो तो मम्मी आपकी अच्छा बनाती ही हैं, बट अच्छा सब कुछ खाने का, फ्रूट्स वगैरह, हेल्दी चीज़ें खाओ। ये नहीं कि बर्गर पिज्ज़ा मंगा मंगा के मोमोज खाए जा रहे हैं, नहीं, एक हेल्दी डाइट खाइए और साथ ही में stay hydrated, drink lots of water, have a good sleep, एक अच्छा अमाउंट ऑफ, uh, सोना भी आपको चाहिए। ये सब चीज़ें फॉलो करनी पड़ती हैं। अच्छा बच्चों देखिए, अब ये ऐसे तो टॉपर हम बन रहे हैं, लेकिन टॉपर बनाने के लिए आप लोगों को एक बहुत ही दिलचस्प सा बैच हम लोग लेकर आए हैं, जिसके बारे में शायद अभी तक सभी बच्चों को पता होगा, पर जिनको नहीं पता है तो उस बैच का नाम है Dreamers batch, जहां पे बच्चों क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए ये बैच आया है।
जो कि आपके बोर्ड्स की प्रेपरेशन में आपकी हेल्प कराएगा। बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ लेक्चर्स में आपको पूरा सिलेबस करा दिया जाएगा। आपके favourite teachers Ashu sir, Ujjwala ma'am, Shivangi ma'am, Akshay sir, Tanya ma'am, Bhumika ma'am, ये सारे लोग आपको इन कोर्सेज में पढ़ाएंगे। एंड कोई भी डिटेल आपको Dreamers batch से रिलेटेड अगर चाहिए तो आप लोग हमारे कमेंट सेक्शन में देख सकते हो। Top most comment, pinned comment में गूगल फॉर्म का लिंक अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है और वहां पे आप उसको फिल कर कर किसी भी इंफॉर्मेशन को हासिल कर सकते हैं। चलिए चलते हैं बच्चों, आगे देखते हैं। Next point is to take breaks. Bar bar robot नहीं है, हमारी ये जो बुद्धि है ना ये भी भारी हो जाती है और इसको ऐसे आराम की ज़रूरत होती है। तो क्या करें मैम, बुद्धि को ऐसे निकाल के ऐसे आराम लेटा दें? <laughs> नहीं, तो देखिए पॉसिबल नहीं है। तो बच्चों obviously whenever you are studying आपको बीच में गैप्स लेने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड ये भी पता है गैप्स कैसे लेने हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। लाइक like मेरा एक power of concentration is thirty minutes. तीस मिनट मुझे बिठा लो लगातार मैं पढ़ाई कर लूंगी, लेकिन तीस मिनट के बाद ना मुझे दिक्कत होने लग जाती थी। तो आफ्टर थर्टी मिनट्स या तो मैं दस पंद्रह मिनट का ब्रेक लेती थी, टीवी थोड़ा सा देख लिया, फ़ोन थोड़ा सा देख लिया, गाने सुन लिए, वॉक पे चले गए। वो ब्रेक कुछ भी हो सकती है, but make it a point to take small breaks in between. Break break लेकर पढ़ोगे बच्चों तो पढ़ाई और ज़्यादा अच्छी लगेगी, पढ़ाई और ज़्यादा आप ग्रास्प कर पाओगे चीज़ों को, और ज़्यादा चीज़ों को समझ पाओगे। It is very necessary. And next and the last thing that I would like to share with all of you is the previous year question papers. मैं अपने साथ previous year question papers लेकर नहीं आई हूँ, but yes, थोड़े टीचर मोड में आ जाते हैं। So previous year question papers are a very very important thing for you, for anyone and everyone, to be very honest. Previous year question paper से ये मतलब है बच्चों कि आप लोगों को आप जितनी भी पढ़ाई कर लो, जब तक आपको ये आइडिया नहीं लगेगा कि एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उनके आंसर्स कैसे लिखे जाते हैं, जब तक आप उस चीज़ की प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, आप एग्जाम्स में स्कोर नहीं कर सकते हो। It is very important that after you complete each and every chapter और after you complete a specific portion, आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को लेकर बहुत ज़्यादा तैयारी करो उससे, जो कि मैं भी करती थी, जिससे कि बच्चों मुझे ये आइडिया रहता था कि एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो हर टाइप के क्वेश्चन के लिए आप पहले से प्रिपेयर्ड हो, that is the best part. तो ये सब चीज़ें करो एंड I am sure अगर मैं कर सकती हूँ तो कोई भी टॉप कर सकता है यार। टॉप क्या, टॉप करना वो नहीं है, बट हाँ अच्छे नंबर तो हर कोई स्कोर कर सकता है। एंड येस, जो जो बच्चे विश्वास नहीं कर रहे थे ना, अभी मैं उनके लिए एक अपनी मेमोरीज में से एक फ़ोटो भी ढूंढ कर लाई हूँ। ओह, तो बच्चों yes this is my hand, ये मेरा ही हाथ है। और किस चीज़ में हाथ है? तो यस, मेरे को स्कूल से फैसिलिटेट किया गया था उज्ज्वला पुंज ऑफ क्लास ट्वेल्थ, इतनी परसेंटेज आई थी 95.4 टोटल सब मिलाकर, and being the topper of the school in the examination, cbse examination 2015-16। तो यस 2015-16 बैच से हूँ मैं, ट्वेल्थ मेरी तब क्लियर हुई थी। एंड ये मेरा स्कूल है प्यारा सा। यस, सो बच्चों यहाँ पर मैंने आप लोगों को प्रूफ के साथ बताया है कि yes I actually did all these things, कुछ एक्स्ट्रा नहीं, कुछ स्पेशल नहीं, और इन सब चीज़ों को करके ही टॉप कर सकते हैं, अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं। सो आई होप आप लोगों को आज का सेशन अच्छा लगा होगा। I will see you next time, तब तक के लिए take care and bye bye, have a good day guys.